हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज इस video mai hum vedic sabhyata ke bare mai पूरा विस्तार से पढ़ेंगे। सभी एग्जाम्स, जितने भी एग्जाम होते हैं सभी में वैदिक सभ्यता में से क्वेश्चन जरूर पूछे जाते हैं। तो इस video mai hum पूरा वैदिक सभ्यता का जो टॉपिक है वो हम कवर करेंगे। वीडियो थोड़ा सा लेट है, थोड़ा काफ़ी लेट है, तो आगे से कोशिश रहेगी कि वीडियो आपको टाइम टू टाइम मिलती रहे। तो चलिए शुरू करते हैं हम हमारा आज का टॉपिक वैदिक सभ्यता। तो देखिए, सबसे पहले इसका कालक्रम जो था, वैदिक सभ्यता का काल जो है वो कब से कब तक माना जाता है। तो वैदिक सभ्यता का जो काल है तो वो 1500 से 600 ईसा पूर्व का जो जित-, जो काल था उसको पूरे को वैदिक काल की संज्ञा दी गई है, ठीक है। और लेकिन इसके दो पार्ट माने गए हैं। ये जो 1500 से 600 ईसी, ईसा पूर्व का जो समय है, इसी को दो पार्टों में डिवाइड कर दिया गया है। उसमें से एक जो पहला पार्ट था वो तो था ऋग्वैदिक काल और दूसरा था उत्तर वैदिक काल। तो ऋग्वैदिक काल का जो समय था वो था 1500 से 1000 ईसा पूर्व, और जो उत्तर वैदिक काल का समय है वो 1000 से 600 ईसा पूर्व। तो इस तरह से अगर पूरे वैदिक काल का, अ, जो काल है वो पूछा जाए, वैदिक वंश जो सॉरी वैदिक काल जो पूरा कालखंड पूछा जाए तो वो 1500 से 600, और इनका अगर अलग-अलग पूछा जाए ऋग्वैदिक या उत्तर वैदिक तो ये आंसर हो जाएगा उनका, ठीक है। जो आर्य थे भारत में वो सर्वप्रथम अफगानिस्तान और पंजाब में बसे थे, लेकिन जो मैक्स मूलर थे उनके हिसाब से उन्होंने आर्यों का जो मूल स्थान है वो मध्य एशिया माना है। अब इसके अंदर हम जो वैदिक साहित्य है, तो जो वैदिक साहित्य है उसकी अगर हम बात करें तो ये जो वैदिक साहित्य है ये सब उत्तर वैदिक काल के अंतर्गत आते हैं। तो इनमें जो सबसे पहले है ऋग्वैदिक, यजुर्वेद, साम, सॉरी ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद और अथर्ववेद। इन ती-, ये, ये जो वेद हैं, वेदों के ऊपर मैंने एक वीडियो पहले से बना रखी है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो आप उसे प्लेलिस्ट में जाकर देख सकते हैं। उसमें पूरे वेद के बारे में, वेद पुराण इनके बारे में पूरा डिटेल में बताया गया है। एक बार फिर भी मैं आपको बता देती हूँ। तो जो सबसे, अ, सबसे पहले है ऋग्वेद। तो ऋग्वेद में 10 मंडल 1028 श्लोक हैं और लगभग दस ला-, दस हजार मन-, दस हजार छह सौ मंत्र हैं इसमें। और जो दस राग युग, युद्ध का जो उल्लेख मिलता है वो भी ऋग्वेद में मिलता है, ठीक है। और जो सेकंड नंबर पे है यजुर्वेद। यजुर्वेद को कर्मकांड प्रधान ग्रंथ माना गया है और ये जो है दो, दो भागों में विभक्त है, गद्य और पद्य भागों में। ये बात ध्यान रखना क्योंकि, अ, अक्सर क्वेश्चन ये पूछा जाता है कि गद्य और पद्य भागों में कौन सा जो वेद है वो, अ, विभाजित है, तो वो है यजुर्वेद। उसके बाद थर्ड हम बात करते हैं सामवेद की। तो सामवेद का जो संगीत से जितना भी रिलेटेड जितना भी वो है, जो वो सब इसमें सामवेद के अंतर्गत आता है, ठीक है। इसमें साम का जो अर्थ है, साम का अर्थ ही संगीत होता है। तो सॉरी, साम का अर्थ गान या संगीत, कुछ भी गान या संगीत। तो संगीत से रिलेटेड जितना भी जो आप देखेंगे वो सब सामवेद के अंदर मिलता है। उसके बाद आता है अथर्ववेद। तो अथर्ववेद का जो तात्पर्य होता है, वो अथर्व का जो तात्पर्य होता है वो होता है जादू, ठीक है। तो जादू, टोने टोटके, रोग निवारण, इस तरह के जो जितने भी अंधविश्वास से रिलेटेड, टोने टोटकों से रिलेटेड जितने भी बातों का वर्णन किया गया है वो सब अथर्ववेद में मिलता है। उसके बाद आता है ब्राह्मण, ठीक है। ब्राह्मण में गद्य रचना की, गद्य रचना की गई है। और उसके बाद है आरण्य। तो आरण्य शब्द जो आरण्य है, इस आरण्य शब्द का जो अर्थ होता है तो आ, आ, इसका सब, इसका अर्थ होता है जंगल, ठीक है। इसमें क्या होता है कि जैसे भगवान, हमारी आत्मा, परमात्मा, इन सब के बारे में इस तरह से इसमें उल्लेख किया गया है, ठीक है। जो जितने भी कर्मकांड वगैरह होते हैं, आत्मा परमात्मा का मिलन वगैरह, जो इस तरह की जो बातें होती हैं वो सब इसमें बताई गई हैं। उसके बाद होता है उपनिषद। उपनिषद का अर्थ होता है कि वह विद्या जो आप गुरु के समीप बैठ कर लेते हैं, एकांत में बैठकर जो गुरु के समीप बैठना। उसके बाद आता है उपवेद, ठीक है। उपवेद ये भी इम्पोर्टेंट है क्योंकि जैसे ये वेद है, हर वेद का एक उपवेद होता है। जैसे कि ऋग्वेद है तो ऋग्वेद संबंधित है चिकित्सा से, यानी आयुर्वेद। तो ऋग्वेद का जो उपवेद हुआ वो हुआ आयुर्वेद। अगर आप नोट डाउन करना चाहें तो इसे कर सकते हैं। ऋग्वेद का जो उपवेद है वो है आयुर्वेद। उसके बाद है यजुर्वेद। तो यजुर्वेद का हो जाएगा धनुर् धनुर्वेद, यानी युद्ध शास्त्र से संबंधित। उसके बाद आता है सामवेद। सामवेद का सबको पता है, संगीत शास्त्र से संबंधित है, यानी गंधर्ववेद। और सबसे लास्ट में है अथर्ववेद, यानी जो भवन निर्माण वास्तुकला होती है, शिल्प, शिल्प से संबंधित जितने कार्य होते हैं वो, वो इसके अंतर्गत आते हैं, ठीक है। उसके बाद है वेदांग। उपवेद के बाद आता है वेदांग। तो इसमें वेदों को समझने के लिए वेदांगों की रचना की गई है, ठीक है। और उसके बाद है पुराण। तो पुराण के बारे में मैंने जो वीडियो, जो वेद वाला वीडियो है उसमें पूरा डिटेल से बताया हुआ है। जो सबसे पहले जो प्राचीन वेद पुराण माना गया है वो माना गया है मत्स्य पुराण। इसमें जो विष्णु के अवतार हैं उनकी, उनके बारे में उनकी पूरी व्याख्या की गई है, उनके बारे में बताया गया है।
अब देखते हैं आगे। सबसे पहले जो हमारे दो पार्ट थे, ऋग्वैदिक काल और उत्तर वैदिक काल, तो सब पहले हम ऋग्वैदिक काल के बारे में डिटेल से पढ़ेंगे। तो ऋग्वैदिक काल जो व्यवस्था थी ऋग्वैदिक काल में, तो उनमें आर्यों की जो धार्मिक जीवन था वो कैसा था उसके बारे में हम देखते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पर धार्मिक जीवन के बारे में हम बात करेंगे। तो जो देवता थे, जो आर्यों के जो ऋग्वैदिक काल में प्रमुख देवता थे वो थे इंद्र। ठीक है, इंद्र को प्रमुख देवता माना गया था, प्रमुख देवता का इन्होंने दर्जा दिया था। और जो इंद्र हैं, जो सभी देवता हैं वो किसी न किसी एक उससे रिलेटेड है। जैसे कि इंद्र जो है वो युद्ध का नेता और उसे वर्षा का देवता माना गया था। जब भी कोई हवन वगैरह होता था तो उसमें जो सबसे पहले इंद्र की उपासना की जाती थी, इंद्र को, इंद्र का जो है आह्वान किया जाता था। उसके बाद सेकंड नंबर पे जो फर्स्ट है वो तो इंद्र है, सेकंड पे अग्नि और थर्ड पे यहाँ पर वरुण को माना गया था। तो सेकंड पे जो अग्नि देवता है, अग्नि देवता व मनुष्य देवता व मनुष्य के बीच में मध्यस्थता का जो कार्य है वो करते थे। उसके बाद है वरुण, वरुण को समुद्र का देवता माना गया था। उसके बाद है मारुत, मारुत को आंधी तूफान का देवता माना गया था। गो जो है वो आकाश देवता, उषा जो है वो प्रगति और उत्थान की देवी थी, सोम वनस्पति देवता, अश्वनी जो है विपत्तियों को हरने वाले और पूषण जो है वो पशुओं का देवता। आप किसी हवन वगैरह में देखते होंगे कि जब भी कोई धार्मिक कार्य किया जाता है, हवन वगैरह होते हैं, तो उनमें इन सभी जैसे वो हवन करते हैं तो उनमें इन सभी देवताओं का नाम लिया जाता है। ठीक है, आगे देखते हैं। ऋग्वेद में इंद्र को पुरंदर कहा गया है, ये भी इम्पोर्टेंट है। कई बार ये नाम पूछा जाता है कि इंद्र को ऋग्वेद में किस नाम से जाना जाता था, तो वो था पुरंदर के नाम से। और जो ऋग्वेद में सबसे पवित्र नदी थी वो थी सरस्वती, और सरस्वती को कहा गया है नदी तमा। ऋग्वेद में गंगा यमुना का उल्लेख सिर्फ एक बार हमें देखने को मिलता है, इस बात का भी जरूर ध्यान रखिएगा, इससे भी क्वेश्चन बनते हैं। गंगा यमुना का उल्लेख कितनी बार मिलता है, तो वो मिलता है हमें एक बार। ऋग्वैदिक काल में जो सबसे जो प्रिय उनका पेय था तो वो था सोमरस। उसके बाद इसी क्रम में देखिए आगे, सत्यमेव जयते है ये कहाँ से लिया गया है, तो ये लिया गया है मुंडकोपनिषद से। मोस्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार रिपीट हो चुका है। तो सत्यमेव जयते लिया गया है मुंडकोपनिषद से, और अस्तोमा सदगम में ये लिया गया है ऋग्वेद से। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ठीक है, तो उसके बाद देखिए जो दशराग युग का उल्लेख जो है वो ऋग्वेद के सातवें मंडल में मिलता है। ये भी आप ध्यान रखिएगा कि जो दशराग युद्ध है उसका उल्लेख किसमें मिलता है, ऋग ऋग्वेद के सातवें मंडल में। और इसमें जो पुरुषनी नदी है, रावी नदी जिसे वर्तमान में कहते हैं, उसके तट पर सुदास और दस जनों के बीच यह युद्ध लड़ा गया था, जिसमें कि सुदास जो है वो विजयी हुए थे।
उसके बाद है स्तुति, पाठ व यज्ञ द्वारा यहाँ पर जो ऋग्वैदिक काल है उसमें उपासना की जाती थी। और यहाँ पर जब यज्ञ होता था तो बलि के रूप में साग, सब्जी, जो अनाज वगैरह जो होते थे उन सबको यहाँ पर जो है भेंट दी जाती थी। उसके बाद नेक्स्ट है कि गायत्री मंत्र सवित्र नामक देवता को संबोधित है। ठीक है, इसका संबंध भी ऋग्वेद से है, ये बात ध्यान रखिएगा। गायत्री मंत्र का संबंध किससे है? तो वो है ऋग्वेद से। और देखिए जो सत्यमेव जयते है वो मुंडकोपनिषद से लिया गया है और इसमें इसी उपनिषद में जो यज्ञ है उसकी तुलना की गई है टूटी हुई नाव से। जो टूटी हुई नाव से किसकी वो जो तुलना है वो की गई है यज्ञ की। ठीक है, उसके बाद देख लेते हैं यहाँ का ऋग्वैदिक काल में जो सामाजिक जीवन है, सामाजिक व्यवस्था कैसी थी। तो सब जो परिवार है वो थे पितृ प्रधान, यहाँ पर पितृसत्तात्मक थे जहाँ पर पिता की जो आज्ञा है वो चलती थी। और समाज की जो सबसे छोटी इकाई थी वो परिवार था और परिवार का प्रधान कौन था? पिता। और पिता को कहा जाता था कुलप। क्या ये आप छोटे छोटे पॉइंट हैं, ये जरूर ध्यान रखिएगा। जो पिता है, पिता का परिवार समाज की सबसे छोटी इकाई परिवार, परिवार का प्रधान पिता और पिता को कहा जाता था कुलप। उसके बाद जीवन भर अविवाहित रहने वाली महिलाओं को अमाजू कहा जाता था। ये क्वेश्चन भी बहुत बार रिपीट हो चुका है। तो जीवन भर अविवाहित रहने वाली स्त्रियों को, महिलाओं को कहा जाता था अमाजू। और यहाँ पर जो है वो तीन प्रकार के वस्त्र ये लोग पहनते थे, तो वो थे वास, अधिवास और उष्णीय। तो ये तीन प्रकार के वस्त्र यहाँ पर प्रयोग में लिए जाते थे। और देखिए आर्य जो थे वो उनका जो मनोरंजन के साधन थे, तो वो मनोरंजन के लिए संगीत, घुड़, जो रथ दौड़ होती है, घुड़दौड़ होती है, इस तरह के जो खेल हैं वो लोग, ये लोग मनोरंजन के लिए खेलते थे। और उसके बाद है बाल विवाह, सती प्रथा, पर्दा प्रथा, जाति प्रथा का प्रचलन नहीं था। देखिए इस समाज जो ऋग्वैदिक काल था उसमें स्त्रियों की दशा जो थी वो बहुत अच्छी थी और इसमें जो है स्त्रियां हैं वो शिक्षा भी ग्रहण करती थी और कोई भी जिस बाल विवाह, सती प्रथा, इस टाइप की जितनी भी कुरीतियां थी उनका प्रचलन नहीं था। और स्त्रियां जो है वो शिक्षा भी ग्रहण करती थी, यज्ञ वगैरह होते थे तो उनमें अपने पति के साथ वो हिस्सा भी लेती थी। ठीक है, और ऋग्वैदिक काल में कई जो विदुषी महिलाएं हैं वो हुई थी, जैसे कि लोपामुद्रा, घोषा, विश्वास, ये कई महिलाएं हैं जो कि ऋग्वैदिक काल में विदुषी मानी जाती हैं। उनका वर्णन काफी जगह पर हमें देखने को मिलता है। उसके बाद नेक्स्ट है आर्थिक जीवन के बारे में बात करते हैं।
तो सबसे पहले देखिए गाय। तो गाय की अगर हम बात करें तो गाय को यहाँ पर अगन्या कहा जाता था, जिसका अर्थ होता है न मारे जाने योग्य, यानी जो गाय है उसको न मारे जाने योग्य जो पशु हैं उनकी श्रेणी में रखा गया था। गाय को अगर यहाँ पर कोई हत्या करता था, गो हत्या करता था या फिर उसे घायल करता था, तो उसके लिए वेदों में मृत्युदंड मृत्युदंड का भी इन्होंने जो है व्यवस्था की थी, प्रावधान इसमें मिलता है, या फिर उन्हें या तो मृत्युदंड मिलता था या फिर देश से निकालने की उन्हें सजा दी जाती थी। और जो ऋग्वैदिक काल में जो प्रमुख इनका जो पशु थे, जो पशु था वो था घोड़ा, और सर्वाधिक प्रिय देवता इंद्र, ये आप सबको पता है। और इनका जो व्यवसाय है वो पशुपालन और कृषि था, ठीक है। और आर्यों ने जो धातु की खोज की थी वो थी लोहा। सॉरी ये लाइन रह गई है। जो गाय थी, गाय को मुद्रा का परिचायक भी माना गया है, ठीक है। उसके बाद जो इन्होंने धातु की, आर्यों ने धातु की खोज की थी वो की थी लोहे की, और लोहे को कहा जाता है श्याम श्याम अयस, ठीक है, ये नाम इनका ध्यान रखिएगा। और तांबा जो है, तांबे को कहा जाता था लोहित अयस। पशु, प्रिय पशु घोड़ा था। उसके बाद देखिए कुछ ऐसी जो एक तरह से क्या कहें कि डेफिनेशंस हैं कि जैसे कि जो ऋण देकर ऋण देकर ब्याज लेने वाला व्यक्ति था उसको वेक नोट कहा जाता था, यानी कि सूदखोर, सूदखोर या वेक नोट जो ऋग्वैदिक काल है उसमें कहा जाता था। उसके बाद है व्यापार हेतु दूर दूर तक जाने वाला व्यक्ति, उसको कहा जाता था पानी, पानी, पानी। व्यापार हेतु दूर दूर तक जाने वाले व्यक्ति को पानी कहा जाता था। और जो ऋग्वैदिक काल है उसमें बाघ, मछली, नमक, चावल, लोहा, चांदी आदि से ये लोग अपरिचित थे। इन लोगों को इन सब चीज़ों के बारे में जानकारी नहीं थी। इसके साथ ही देखिए जो आर्य थे वो रथ का प्रयोग करते थे, ठीक है। और जो ऋग्वेद है उसमें बढ़ई हुए, कुम्हार, बुनकर, रथकर, इन सब का भी हमें वर्णन देखने को मिलता है। उसके बाद देखते हैं राजनीतिक जीवन। तो सबसे पहले है इनकी जो संस्था, तो यहाँ पर दो प्रकार की संस्था थी, सभा और समिति। बहुत ये भी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है, सभा और समिति। तो ये प्रजापति की जो दो पुत्रियां माना गया है, ये क्वेश्चन भी काफी बार पूछा जा चुका है, सभा और समिति को किसकी जो पुत्रियां माना गया है। और इनका जो अध्यक्ष होता था वो होता था ईशान कहलाता था। सभा और समिति का जो अध्यक्ष है वो ईशान कहलाता था, ठीक है। और जो सभा और समिति है ये दो तरह की जो सलाह देती थी, जो राजा को सलाह देती थी वो संस्थाएं थी। तो इनमें जो सभा थी वो तो श्रेष्ठ जो लोग थे, ऊंचे लोग थे, जो बड़े लोग थे उनकी सभा थी। और जो समिति है वो सामान्य जनता का प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व करती थी।
ठीक है, उसके बाद है वाजपति, जो गोचर भूमि का जो अधिकारी होता था उसे वाजपति कहते थे। पुरप जो दुर्ग का पति, दुर्गपति होता था उसे पुरप कहते थे। उसके बाद है स्पर्श, जनता की गतिविधियों को देखने वाले गुप्तचर को स्पर्श कहा जाता था और अपराधियों को पकड़ने वाले को उग्र। सूतकार, रथकार, कंपादि आदि जो अधिकारी थे उन्हें रत्नी कहा जाता था। उसके बाद है दशराग युग का उल्लेख ऋग्वेद के सातवें मंडल में है। ये पॉइंट आप जरूर नोट कीजिएगा। आर्यों की जो भाषा थी वो थी संस्कृत। तो ये थे ऋग्वैदिक काल के कुछ महत्वपूर्ण जो पॉइंट थे वो। उसके बाद हम बात करते हैं उत्तर वैदिक काल की। तो उसके बाद देखिए जो गोत्र नामक संस्था है उसका जन्म कहें तो वो उत्तर वैदिक काल में माना गया है। इसके साथ ही देखिए जो आर्यों द्वारा जो आर्यों की जो सभ्यता थी उसे ग्रामीण सभ्यता उसे माना जाता है। यानी कि आर्यों द्वारा जो विकसित सभ्यता थी वो थी ग्रामीण सभ्यता। और क्वेश्चन आए कि आर्यों द्वारा निर्मित सभ्यता कौन सी थी तो वो थी वैदिक सभ्यता। ठीक है, और आर्यों ने प्रशासनिक जो इकाई थी उसको पांच भागों में इन्होंने डिवाइड कर दिया था। वो थी कुल, ग्राम, विश्व, जन और राष्ट्र। उसके बाद जनपद, महाजनपद ये भी इसमें ऐड हो गए थे। इसमें जो गुरु, कुरु, पांचाल, काशी उत्तर वैदिक काल में फिर ये जनपद बने थे। उसके बाद आए थे जन महाजनपद जो कि सोलह थे। उनके बारे में हम नेक्स्ट वीडियो में पूरा डिटेल से पढ़ेंगे सोलह महाजनपद के बारे में, क्योंकि उनमें से भी क्वेश्चन काफ़ी पूछे जाते हैं। उसके बाद देखिए जो ग्राम था, ठीक है, तो ग्राम का जो सभा मुखिया था या मुखिया कहेंगे वो उसको ग्रामीणी, और जो विष था उसके प्रधान को हम विश्वपति कह, कहते थे, और जो राजा था उसे राजन या शासक कहा जाता था। ठीक है, उसके बाद बात करते हैं उत्तर वैदिक काल में धार्मिक जीवन की। तो ऋग्वैदिक काल में हमने देखा था कि जो देवता थे वो थे इंद्र, लेकिन उत्तर वैदिक काल में जो प्रमुख देवता थे वो प्रजापति हो गए थे। उसके बाद जो राज्य जो किसी भी राजा का जब राज्याभिषेक होता था उसके समय एक यज्ञ किया जाता था, तो उस यज्ञ को राजसूर्य यज्ञ कहते थे। ऋग्वैदिक काल में जो महाकाव्य थे वो थे महाभारत और रामायण। ठीक है, ये दो महाकाव्य थे। जो महाभारत है तो जो महाभारत है वो विश्व का सबसे बड़ा महाकाव्य है। ठीक है, और इसका, इसके अन्य नाम है, एक तो ये नाम बहुत फेमस है जय संहिता। अक्सर पूछा जाता है कि महाभारत का अन्य नाम क्या है, तो वो जय संहिता, और इसका एक नाम और है सप्तसहस्त्री संहिता, ये भी महाभारत का अन्य नाम है। उसके बाद है रामायण, तो रामायण को भी चतुर्विंशति सहस्त्री संहिता कहा जाता है। ये पॉइंट आप नोट डाउन कर लीजिएगा।
उसके बाद देखिए यहाँ पर बात करते हैं सामाजिक जीवन की। तो जो ऋग्वैदिक काल था उसमें स्त्रियों की दशा, जो सामाजिक दशा थी वो बहुत अच्छी थी, उनको शिक्षा भी मिलती थी, उनको यज्ञ वगैरह जितने भी कार्य धार्मिक अनुष्ठान होते थे उनमें भी उनको भाग लेने की अनुमति थी। सभी तरह से उनकी दशा बहुत अच्छी थी। लेकिन धीरे धीरे जब उत्तर वैदिक काल आया तो स्त्रियों की दशा में गिरावट आने लगी। इसमें जो वर्ण व्यवस्था है वो व्यवसाय की जगह जन्म के आधार पर की गई थी। तो देखिए जो ऋग्वेद था उसमें ये जो समाज है वो चार भागों में चार भागों में उसके विभक्त कर, सॉरी उसको मतलब बांट दिया गया था, जिसमें वो थे ब्राह्मण, क्षत्रिय, वैश्य और शूद्र। तो इनको जो है वो उनके व्यवसाय के आधार पर उनको समाज में जो बांटा गया था, जैसे कि जो उच्च श्रेणी के लोग थे जो पूजा पाठ वगैरह करवाते थे उनको ब्राह्मण श्रेणी में रखा गया, और जो निम्न कार्य करते थे उनको जो सबसे लास्ट वाला है, सबसे निम्न है शूद्र, उन उस श्रेणी में उन्हें रखा गया था। ऐसा कहा गया है कि जो ब्राह्मण है वो ब्रह्मा के मुख से, क्षत्रिय उनकी भुजाओं से, वैश्य उनकी जांघों से और जो शूद्र है वो उनके पैरों से उत्पन्न हुए थे। इसीलिए ब्राह्मण को सबसे उच्च कोटि का जो दर्जा है, सबसे उच्च स्थान प्राप्त था, और जो शूद्र हैं उनको सबसे निम्न कोटि की का स्थान उन्हें दिया गया था। समाज जो थे वो पितृ प्रधान थे और संयुक्त परिवार की यहाँ पर प्रथा थी। उसके बाद जो हल है उसे सीरा कहा जाता था और हल रेखा को सीता यहाँ पर कहा जाता था। उसके बाद देखते हैं धार्मिक जीवन। तो देखिए निष्क व सतमान मुद्रा की यहाँ पर इकाइयाँ थी। तो वैदिक काल में मुद्रा की इकाइयाँ पूछा जाए तो वो थी निष्क और सतमान। सबसे पुराना सिक्का अगर बात करें तो क्वेश्चन ये भी आता है कि सबसे पुराना सिक्का कौन सा था, तो वो था निष्क। ठीक है, और निष्क एक पहनने का आभूषण भी था और साथ में सबसे पुराना सिक्का भी था। अच्छा, और जितने भी जो यजुर्वेद, अथर्ववेद, ब्राह्मण ग्रंथ, आरण्य, उपनिषद ये हुए हैं, इन सब की रचना जो है वो उत्तर वैदिक काल में की गई थी। ठीक है, लेकिन ऋग्वेद जो है वो जो ऋग्वैदिक काल था उसमें उनकी रचना हुई थी। सबसे पुराना जो पूछा जाए तो वो ऋग्वेद है, लेकिन उसके बाद के सामवेद, यजुर्वेद, अथर्ववेद ये सब जो है वो उत्तर वैदिक काल के ग्रंथ हैं। उसके बाद बात करते हैं कृषि, पशुपालन, शिल्पकारी आदि का भी उत्तर वैदिक काल में उल्लेख है। उसके बाद है मिट्टी के बर्तन, चित्रित घूसर मृदभांड का यहाँ पर जो है प्रचलन हो गया था। उसके बाद देखिए यहाँ पर बात करते हैं उत्तर वैदिक काल के राजनीतिक जीवन की। तो राजनीतिक जीवन में जनपद व्यवस्था शुरू हो गई थी। ठीक है, जो पूरा भारत था वो उसको सोलह जनपदों में जो महाजनपद थे उनमें बाद में उसे विभाजित किया गया था। इसी के बाद से जस्ट बाद में यहाँ पर महाजनपद की जो व्यवस्था है वो शुरू हो गई थी। जनपद व्यवस्था उत्तर वैदिक काल में, ठीक है, और कर व्यवस्था भी यहाँ पर शुरू हो गई थी। नौकरशाही, नौकर रखने की प्रथा भी यहाँ पर शुरू हो गई थी।
तो ये थे हमारे वैदिक काल के प्रमुख जो जीवन है, सामाजिक आर्थिक जो जीवन है उसके कुछ महत्वपूर्ण पॉइंट्स। उसके बाद देखिए जो प्रमुख वैदिक काल में प्रमुख दर्शन और उनके प्रवर्तक भी हुए थे, उनके बारे में भी ये मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन जो टॉपिक है वो है, इसमें से बहुत क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो सबसे पहला है चार्वाक, तो इसके जो प्रवर्तक थे वो चार्वाक थे। उसके बाद है योग, ये सबको पता होगा, पतंजलि। सांख्य जो है वो कपिल, न्याय गौतम, पूर्व मीमांसा जैमिनी, उत्तर मीमांसा बादरायण और वैश्व वैशेषिक का कणाद या उल्लुक। ठीक है, तो ये कुछ प्रमुख दर्शन और उनके प्रवर्तक थे। तो उसके बाद हम बात कर लेते हैं ऋग्वैदिक काल की कुछ प्रमुख नदियां थी जिनका प्राचीन में नाम कुछ और था, लेकिन आधुनिक काल में वर्तमान में उनका नाम चेंज कर दिया गया है। तो ये इनमें से क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं। तो सबसे पहले है पुरुषनी रावी। ये अभी एक एग्जाम हुआ था राजस्थान में, राजस्थान पुलिस का, जो उसमें भी ये क्वेश्चन पूछा गया था कि जो पुरुषनी है वो उसका आधुनिक नाम क्या है, तो वो है रावी। उसके बाद है वितस्ता, इसका जो आधुनिक नाम है वो है झेलम। उसके बाद है अशकनी, चिनाब वर्तमान में इसे बोलते हैं। उसके बाद है कुब्बा, काबुल, कुरमू, कुर्रम, शतुर्दी, शतलज, विपासा, व्यास नदी को बोलते हैं। व्यास का जो आधुनिक नाम है वो है, सॉरी, जो विपाशा का जो आधुनिक नाम है वो है व्यास। गोमल, गोमती और दृशदती का आधुनिक नाम है घग्गर। तो ये थे हमारे वैदिक काल से रिलेटेड महत्वपूर्ण टॉपिक था वैदिक काल का, जिसमें हमने लगभग सभी क्वेश्चन को कवर कर लिया है। इसका नेक्स्ट जो है वो हम महाजनपद के बारे में आपको नेक्स्ट वीडियो में बताएंगे। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो और हेल्पफुल हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें। Thanks for watching.